अब हम बात करने जा रहे हैं कि अगर आप फॉर एग्जांपल अभी नाइन्थ क्लास में या मैट्रिक में हो, फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, लेकिन नाइन्थ क्लास से अगर आप स्टार्ट करते हैं तो आपका आगे फ्यूचर क्या होना चाहिए, आपके पास रास्ते क्या क्या हैं। तो पहली बात तो ये है कि आप अगर एट्थ क्लास के बाद ज़ाहिर नाइन्थ में आएंगे तो नाइन्थ में अगर आप फॉर एग्जांपल दो ऑप्शन दिए जाते हैं, आप कंप्यूटर ले लें या आप बायो ले लें। इसके अलावा यहाँ तो ऑप्शन नहीं है लेकिन और भी ऑप्शन है, जैसे कि आप नाइन्थ में आर्ट्स ले सकते हैं, जर्नल साइंसेज वगैरह। तो आपके पास अभी हम इनकी बात कर रहे हैं क्योंकि आर्ट्स लेने के बाद फिर आप आगे भी इंटर में आर्ट्स ही ले सकते हैं। लेकिन अगर आप फॉर एग्जांपल कंप्यूटर या बायो लेते हैं तो मैट्रिक में भी आपके पास यही चीज़ है, तो नाइन मैट्रिक एक ही चीज़ हो गई। फिर आगे आपको ऑप्शन मिलता है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का। अब अगर किसी स्टूडेंट ने कंप्यूटर ली है तो आपके पास यहाँ पर वो सिर्फ प्री इंजीनियरिंग या कंप्यूटर साइंस ले सकता है। आपके पास कंप्यूटर पढ़ने वाले स्टूडेंट के पास दो ऑप्शन है सिर्फ। लेकिन अगर आप यहाँ पर बायो लेते हैं तो आपके पास तीसरा ऑप्शन भी अनलॉक हो जाता है, that is pre medical. आप बायो के स्टूडेंट हैं, आप प्री इंजीनियरिंग में भी जा सकते हैं, आप कंप्यूटर साइंस में भी जा सकते हैं, आप प्री मेडिकल में भी जा सकते हैं, आप आगे चल के डॉक्टर भी बन सकते हैं, आप इंजीनियर भी बन सकते हैं, आप I T की फील्ड के अंदर भी जा सकते हैं, इसके भी आप इंजीनियरिंग की डिग्री मिलती है, लेकिन आप तीनों चीजों में अपने आप को इनरोल करवा सकते हैं। अब कंप्यूटर जो बच्चा लेता है, अगर तो जिस स्टूडेंट ने, जैसे आप में से अगर किसी ने कंप्यूटर ली हुई है तो आपको कंफर्म पता होगा कि आपने आगे या तो प्री इंजीनियरिंग में जाना है या कंप्यूटर साइंस लेनी है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में। अगर आपका आगे चल के माइंड चेंज हो जाता है कि आप बायो यानी कि डॉक्टर बनना चाहते हैं, तो आपको फिर अभी बायो रखनी चाहिए नाइन्थ क्लास में फ्रॉम the beginning. अब अगर कोई कहता है कि मुझे बायो समझ नहीं आती, तो पहली बात तो ये कि इसका मतलब ये कि आपने उस सब्जेक्ट को पढ़ा होगा। आप हवाई फायरिंग नहीं करते, आप अपने जहन से वैसी बातें नहीं करते कि मुश्किल है, ये है वो है। अगर आपने उस सब्जेक्ट को पढ़ा है, आपके स्कूल वालों ने एट क्लास तक बायो पढ़ाई है और आपको वाकई नहीं समझ आती और आगे आपको डॉक्टर नहीं बनना, आप क्लियर हैं, क्रिस्टल क्लियर कि आप आगे डॉक्टर नहीं बनेंगे, फिर तो आप कंप्यूटर ले लें। लेकिन कंप्यूटर लेने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है, प्री इंजीनियरिंग या कंप्यूटर साइंस। फर्स्ट ईयर के अंदर आप या तो प्री इंजीनियरिंग में एनरोलमेंट करवाएंगे या फर्स्ट ईयर आप उसमें कंप्यूटर साइंस में एनरोलमेंट करवाएंगे। अब अगर कंप्यूटर साइंस में जाते हैं तो आपके पास यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन है, बल्कि दो हैं। या तो आप I T से रिलेटेड किसी भी सेक्टर में जाएं, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग तो खैर मेरे ख्याल से कर सकते हैं, लेकिन आप उसके अलावा किसी इंजीनियरिंग की फील्ड में नहीं जाते। फिर आप साइंसेज में जाएंगे, आप कंप्यूटर साइंस में जाएंगे, आप जो है सी एस I T वगैरह इस तरह की जो शॉर्ट नोटेशंस आप इस्तेमाल करते हैं यूनिवर्सिटीज, आप कंप्यूटर की फील्ड में जाएंगे अगर आप कंप्यूटर साइंस लेते हैं। या फिर आपके पास एक और ऑप्शन अनलॉक होता है वो है कॉमर्स का। तो कॉमर्स में आप कंप्यूटर पढ़ते हैं तब भी जा सकते हैं, या आप बायो पढ़ते हैं तब भी जा सकते हैं। तो आपने अगर कंप्यूटर साइंस अभी ली है तो आप कॉमर्स में भी जा सकते हैं, लेकिन अगर आपने बायो ली है तो आप हर फील्ड के लिए एलिजिबल है, आप जा सकते हैं, आप किसी में भी पढ़ सकते हैं। तो बेहतर ऑप्शन क्या हुआ, बायो लेने का। क्यों? क्योंकि आपके पास आगे चल के दो साल आप पढ़ेंगे, उसके बाद आपका माइंड खुद ही डिसाइड करेगा कि दो साल बायो पढ़ने के बाद क्या आप वाकई डॉक्टर बन सकते हैं या नहीं। अगर डॉक्टर नहीं बन सकते तो प्री इंजीनियरिंग भी आपके पास ऑप्शन है, कंप्यूटर साइंस का भी है, कॉमर्स का भी है। अगर आप कंप्यूटर लेते हैं तो आपके पास ज्यादा कोई फर्क नहीं है, बस एक चीज है कि आप कंफर्म अब डॉक्टर नहीं बन सकते। अगर आपको आगे प्री मेडिकल लेनी है तो फिर आपको इजाफी बायो सब्जेक्ट एडिशनल देना पड़ेगा दोनों साल का, और फिर आप एज अ डॉक्टर यानी प्री मेडिकल स्टूडेंट आप जाएंगे। अदरवाइज आप अपने आप को डॉक्टर बनाने के ख्वाब छोड़ दें। एक बच्चा प्री इंजीनियरिंग अगर दाखिला लेता है और वो सोचे कि दस साल के बाद मैं डॉक्टर बनूंगा, तो ऐसे ख्वाब की कोई आपके प्रॉपर ऑथेंटिसिटी नहीं है, क्योंकि ये फिजिकली एलिजिबिलिटी आपकी जब नहीं बैठ रही तो फिजिकली पॉसिबल भी नहीं है। तो आप जब इस तरीके से अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें कि आपने कंप्यूटर अगर ली है तो आपके पास ये फील्ड्स हैं, अगर आपने बायो ली है तो ये सारी फील्ड्स हैं। अब जब आपने फाइनली डिसाइड कर लिया कि मेजॉरिटी स्टूडेंट या तो प्री इंजीनियरिंग लेते हैं या प्री मेडिकल लेते हैं या कॉमर्स लेते हैं, बहुत कम कंप्यूटर साइंस में जाते हैं, तो आपके पास यहाँ कंप्यूटर लेने से फायदा ही हुआ कि आप प्री इंजीनियरिंग में भी चले गए, कंप्यूटर में भी चले गए। असल आपके पास यहाँ पर प्रॉब्लम आती है, अगर कोई स्टूडेंट प्री इंजीनियरिंग लेता है तो सिर्फ वो यूनिवर्सिटी में आफ्टर this वो सिर्फ और सिर्फ इंजीनियरिंग ही कर सकता है। अगर कोई आपके पास यहाँ पर प्री मेडिकल लेता है तो सिर्फ वो मेडिकल में ही जा सकता है, वो एम बी बी एस हो, बी डी एस हो, कुछ भी हो। तो वो आपका यहाँ पर ये दो मेजर फील्ड्स फिलहाल पाकिस्तान में समझी जाती हैं और हर बच्चा कोशिश करता है कि वो प्री इंजीनियरिंग और प्री मेडिकल ले। बाकी जो अपने इंटरेस्ट से जाते हैं वो तो इन फील्ड्स में अपने इंटरेस्ट से जाते हैं, लेकिन ज्यादातर वो स्टूडेंट इन फील्ड्स में जाते हैं जिनको ये दो नहीं बनना या उनको पता ही नहीं है क्या करना है और उनकी परसेंटेज कम आ गई है, या जिनकी परसेंटेज कम आ गई है और उनको यहाँ पर अच्छा कॉलेज नहीं मिल रहा, तो वो उन्हें पता नहीं होता कि उनको क्या करना है, तो इन दो फील्ड में चले जाते हैं। अदरवाइज अगर आपके पास यहाँ पे प्री इंजीनियरिंग आपने फर्स्ट ईयर में ली है, आपके पास प्री इंजीनियरिंग है या प्री मेडिकल है, तो अब आपके लिए लाजमी है कि या तो आप इंजीनियर बनेंगे या आप डॉक्टर बनेंगे। प्री इंजीनियरिंग वाला डॉक्टर नहीं बन सकता, प्री मेडिकल वाला इंजीनियर नहीं बन सकता। लेकिन चाहे आप प्री इंजीनियरिंग में हो चाहे आप प्री मेडिकल में हो, आप आगे चल के सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर सकते हैं।
अगर आप प्री मेडिकल के स्टूडेंट हैं या प्री इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, आगे चल के आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर सकते हैं। आपकी यूनिवर्सिटीज अलाउ करती हैं कि आप as a software engineer enrol करवा लें। I T की फील्ड में लाजमी नहीं है कंप्यूटर साइंस में आप जाएं। पाकिस्तान के अंदर फिलहाल, क्योंकि हम यहाँ सिंध की बात कर रहे हैं, कराची की बात कर रहे हैं, तो कराची के अंदर आपके पास एच ई सी ने ये रूल बनाया है फिलहाल अभी इस वक्त के लिए, क्योंकि अभी हम बात कर रहे हैं इस साल के लिए, तो आपके पास ये बात बिल्कुल सही है कि आपका चाहे प्री मेडिकल हो या प्री इंजीनियरिंग हो, दोनों स्टूडेंट आगे कंप्यूटर की फील्ड में जा सकते हैं। लाजमी नहीं है कि सिर्फ कंप्यूटर का स्टूडेंट ही इस फील्ड में जाएगा। अगर आपने कंप्यूटर साइंस ली थी फर्स्ट ईयर के अंदर, या आपने फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर या नाइन मैट्रिक में कंप्यूटर रखी है, लाजमी नहीं है कि आपको कंप्यूटर रखनी है तो आप आगे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करें। अगर किसी को अभी से क्लियर है कि आगे उसने क्या बनना है, किस फील्ड में जाना है, किस फील्ड में स्पेशलाइजेशन करनी है, तो लाजमी नहीं है कि अगर आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करनी है, I T से रिलेटेड किसी भी फील्ड में जाना है, तो उसके लिए आपको कंप्यूटर साइंस ही रखनी पड़ेगी। आप बायो में हैं या आगे चल के आप प्री इंजीनियरिंग या प्री मेडिकल लेते हैं, तब भी आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, आप सॉफ्टवेयर की फील्ड में जा सकते हैं। और ये सॉफ्टवेयर की जो फील्ड है एक टूल है, basically software is a tool. अभी आपके दुनिया चेंज हो रही है, रेवोल्यूशनाइज आपके पास दौर चल रहा है, I T revolution आया हुआ है, तो आपके पास हर चीज डिजिटलाइज हो रही है, आपकी हर चीज कंप्यूटर बेस्ड डिजिटल आपके चीजें जा रही हैं। तो उसके लिए जिन लोगों के पास डिग्री नहीं भी है, जिन लोगों के पास कोई भी नॉलेज प्रीवियस नहीं है कंप्यूटर से रिलेटेड, लेकिन अब उनको चेंज लेके आना पड़ रहा है, तो वो डिप्लोमा कर रहे हैं, वो कुछ अपने अंदर खुद ही घर पे बैठ के स्किल्स डेवलप कर रहे हैं। तो ये आपकी स्किल्स हैं, सॉफ्टवेयर आपकी स्किल है, ये आप घर पे बैठ के भी डेवलप कर सकते हैं, आप अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद भी डेवलप कर सकते हैं, ये एक टूल है सिर्फ। तो अगर आपको अभी से कंफर्म है कि आपने आज से चार पांच साल बाद ये इस चीज में इनरोल करवाना है और आज दस साल के बाद आप ये इंजीनियर या ये पर्टिकुलर पेशे पे होंगे, आपका ये प्रोफेशन होगा, तो फिर तो आप अपना ये कैरियर पाथ डिजाइन कर लें। लेकिन अगर किसी स्टूडेंट को नहीं पता, एक होता है कि एक बच्चा है जिसको एट क्लास से नाइन क्लास से बिल्कुल कंफर्म पता है कि उसने यूनिवर्सिटी में कौन सा सब्जेक्ट कौन से फील्ड में जाना है, लेकिन एक होते हैं, एक नहीं बहुत सारे होते हैं जिनको नहीं पता होता है इस उम्र में, तो उनके लिए हम कहते हैं कि अगर आपको कंफर्म है कि आपने डॉक्टर नहीं बनना तो नाइन्थ में कंप्यूटर ले लें, कोई मसला नहीं है। अब यहाँ पर मार्क्स आपके हाथ में है, आप जितनी मेहनत करेंगे आपके उतने मार्क्स आएंगे। इसमें कोई बात नहीं होती कि कंप्यूटर में ज्यादा मार्क्स आएंगे, बायो में ज्यादा मार्क्स आएंगे। जो बच्चा जिस सब्जेक्ट में जितनी मेहनत करेगा उस सब्जेक्ट में उसके मार्क्स उतने ज्यादा आ जाएंगे, क्योंकि अभी इस दौर में इस वक्त कंप्यूटर की फील्ड में इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी गई। अभी भी हम बहुत सारी जगहों पे बहुत पुराना पुराना आपका टॉपिक पढ़ा रहे होते हैं, बहुत पुराना टेक्स्ट पढ़ा रहे होते हैं। तो कंप्यूटर को क्योंकि आपके पेरेंट्स भी इतना अच्छे से नहीं समझते तो ज़्यादातर आपको बायो में भेज देते हैं, और बायो थोड़ा सा आसान भी है एज कम्पेयर टू कंप्यूटर अगर लिटरली देखा जाए तो। लेकिन बायो स्लोली एंड ग्रेजुअली आपका मुश्किल होता जाता है, कंप्यूटर भी उसी लिहाज से हर सब्जेक्ट थोड़ा आगे जैसे चलेंगे वैसे वैसे आपका मुश्किल होता जाएगा। तो इन दोनों में से आपके पास बेहतर ऑप्शन बायो क्यों अभी समझा जा रहा है, क्योंकि आपके लिए सारी फील्ड्स ओपन है। जो बच्चा कंप्यूटर ले लेगा उसके पास प्री मेडिकल ओपन नहीं होगा। हो सकता है आप उन स्टूडेंट में से हो जिसको पता ही नहीं है, आपके पेरेंट्स ने आपके लिए डिसीजन लिया है, आपको पता ही नहीं है आगे चल के आपने क्या करना है। हो सकता है आपका इंटरेस्ट डेवलप हो आगे डॉक्टर बनने में, आप किसी डॉक्टर से मिलें या किसी को वैसे ही देख लें और आप उससे इंस्पायर हो जाएं और आप कहें कि मुझे अब डॉक्टर बनना है। आप जो है थोड़ा सा मोटिवेट हो जाएं और बोलें कि अब मुझे खिदमत करनी है इंसान इंसानों की और मुझे ये वगैरह वगैरह, अपने दिमाग में जो आप बोलना चाहें। तो बहरहाल आपके पास यहाँ पर अगर कंप्यूटर आप ले चुके हैं तो फिर आप डॉक्टर तो बन नहीं सकते, फिर उसके लिए अलग मेहनत करनी पड़ेगी। अलग मेहनत करने के लिए कोई बंदा राजी नहीं है, कोई भी आपकी अलग मेहनत करना चाहता नहीं है। तो अलग मेहनत जब आप नहीं करना चाहते तो बेहतर ये है कि आप बायो रखें, ताकि आप आगे चल के अपने दो साल बहुत होते हैं, आपको दो साल बहुत होते हैं अपना फ्यूचर डिसाइड करने के लिए कि मुझे आगे क्या बनना है, कहाँ जाना है। दो साल सोचें और उसके बाद फाइनली डिसाइड करें कि आपने किस फील्ड में जाना है। आगे इंजीनियरिंग करनी है तो कोई मसला तो है नहीं, कंप्यूटर अभी नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, यहाँ पे भी कंप्यूटर नहीं पढ़ना, लेकिन जब यहाँ पर कंप्यूटर पढ़ना पड़ेगा तो आप लिमिटेड पढ़ के, अब ज़ाहिर है चार पांच साल कंप्यूटर के बारे में पढ़ना है, सॉफ्टवेयर डिजाइन करने वगैरह वगैरह, खुद इंटरेस्ट होगा कंप्यूटर सीख लेंगे, वरना यूनिवर्सिटी भी सिखा देती है। इवन आप प्री मेडिकल के स्टूडेंट होंगे और आपका आगे फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट नहीं बनता डॉक्टर में, आप डॉक्टर बनना नहीं चाह रहे, आपके पेरेंट्स ने जबरदस्ती आपको प्री मेडिकल में पढ़ा दिया, आपका खुद का इंटरेस्ट नहीं था उस वक्त, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब आप डिसाइड कर सकते हैं। तो अब आपके लिए फाइनली एक ऑप्शन है कि अगर आपका इंटरेस्ट बनता है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या I T sector में, अब ये इंटरेस्ट के ऊपर बात हो रही है सारी, आपका इंटरेस्ट है, आपकी दिलचस्पी है उस सब्जेक्ट में तो आप जाएंगे, अदरवाइज आप इसी को कंटिन्यू करें। प्री इंजीनियरिंग के बाद इंजीनियरिंग की इतनी सारी फील्ड्स हैं, किसी में भी चले जाएं। प्री मेडिकल के अंदर मेडिकल में जब आप जाएंगे इतनी सारी फील्ड हैं जिसमें भी आपका इंटरेस्ट हो उसमें चले जाएं। लेकिन अगर आपको अभी भी जिस तरह पूरी दुनिया भाग रही है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की तरफ, और अभी भी बहुत सारे बच्चों के दिमाग में बैठा होगा कि उन्होंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इसलिए करनी है क्योंकि उसमें पैसे अच्छे खासे मिलते हैं, jobs अच्छी खासी हैं, लोग लाखों रुपए कमा रहे हैं। तो बेटा आप आज अगर फॉर एग्जाम्पल नाइन्थ में बैठे हैं, आपके चार साल बाद यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करेंगे आप, और फिर उसके चार साल बाद, चार से पांच साल के बाद, तो ये आठ नौ साल के गैप के बाद आपको देखना है कि आप जो फील्ड आज पसंद कर रहे हैं, आठ नौ साल के बाद क्या वही जो अभी मार्केट में वैल्यू है, जो अभी मार्केट के अंदर जिसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, क्या आठ नौ साल बाद भी वही रहेगी? ऐसा भी हुआ है कि एक फील्ड थी, फॉर एग्जांपल कुछ सालों पहले पेट्रोलियम इंजीनियरिंग एकदम से टॉप पे आई थी, हर बच्चे को पेट्रोलियम इंजीनियर बनना था क्योंकि उसकी जॉब एकदम से आ गई थी और बहुत ज्यादा मार्केट में उसके चर्चे थे, हर बंदे को उस फील्ड में जाना था। लेकिन दो तीन साल के बाद उसके अंदर सैचुरेशन आ गई और अब उसमें कोई जाना नहीं चाहता। तो आप अगर कोई फील्ड अभी डिसाइड करेंगे तो आठ नौ दस साल के बाद आपने उसके अंदर अगर जाना है तो उस लिहाज से आपको सोचना पड़ेगा कि क्या आपके पास अपॉर्चुनिटीज भी हैं, क्या उस फील्ड का स्कोप भी है या नहीं है। तो सिंपल है, आपके पास स्टार्ट होता है नाइन से। नाइन में डिसाइड करें कंप्यूटर या बायो। अगर आपको पक्का पता है डॉक्टर नहीं बनना, आप इधर स्टिक रहें, कोई मसला नहीं है, आगे जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको कुछ नहीं पता तो इधर आ जाए, आप अपना स्विच कर लें, क्योंकि अभी अगर आपके एनरोलमेंट फॉर्म नहीं गए तो आप अपने बायो में स्विच करवा सकते हैं। आपके पास जब सारी एलिजिबिलिटी होंगी, आप हर जगह एलिजिबल होंगे, तो फिर आप इसमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं depending upon your percentage and your interest, कि आपका किस सब्जेक्ट में, किस फील्ड में ज्यादा दिलचस्पी है, आप उस सब्जेक्ट में, उस फील्ड में जाके अपनी enrolment first year second year में करवाएंगे। और उसके बाद फिर आप आगे अपना यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करेंगे कि चलें अब आपके इंटर स्टार्ट हो गया, अब आपके पास दो साल हैं जिसमें आपको मेहनत करके इस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में जाना है जहां पे परसेंटेज इस पर्टिकुलर फील्ड की इतनी जाती है, तो मैं इतनी मेहनत करूं इंटर के अंदर कि मैं इस यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिला लूं। फिर आपके पास यहाँ पर अगर इंजीनियरिंग है तो इंजीनियरिंग, अगर मेडिकल है तो मेडिकल, अगर आपके पास कोई और I T से रिलेटेड चीजें हैं तो वो, जो भी आपने अपनी फील्ड डिसाइड करनी है। कॉमर्स की मैंने अभी तक ज्यादा बात नहीं की, कॉमर्स में भी आगे इतना ज्यादा है, आप बी बी ए करें, आप किसी भी जो है कॉमर्स में बी कॉम कर लें, कुछ भी कर लें, कॉमर्स की अपनी इटसेल्फ इतनी सारी फील्ड्स हैं। तो जहां आपका इंटरेस्ट बैठता है, आपके पास ये दो साल होते हैं, इन दो साल में आपको डिसाइड करना होता है नाइन मैट्रिक में बैठ के कि इंटर में कौन सी फील्ड रखनी है। फिर इंटर में आपके पास दो साल होते हैं जिसमें आपको डिसाइड करना होता है कि चलें अब ये फॉर एग्जांपल इंजीनियरिंग सेलेक्ट कर ली, अब इंजीनियरिंग की कितनी फील्ड्स हैं जिसमें मुझे जाना है, जिसमें मेरा इंटरेस्ट डेवलप हो सकता है। तो हर फील्ड के लिए आपको पहले से पता होगा। अब पता कैसे होगा? या तो किसी को आपने देखा होगा उस फील्ड में काम करते हुए, उस फील्ड में रहते हुए, कोई आपके घर में ऐसा होगा, कोई रिलेटिव में होगा, आपके अपने टीचर्स सबसे ज्यादा आपको गाइड कर रहे होंगे कि इस फील्ड में ये होता है, इस फील्ड में ये होता है। जहां आपका इंटरेस्ट होगा आप वो पूछेंगे और फिर उसके बाद आप अपने लिए डिसाइड करेंगे कि आपने अगर इस यूनिवर्सिटी में जाना है और इस यूनिवर्सिटी के अंदर for example minimum percentage is required eighty three, तो एटी थ्री का मतलब ये है कि आज आपको एटी थ्री चाहिए, हो सकता है दो तीन साल बाद ये एटी फोर एटी फाइव हो जाए।
तो आप क्या करेंगे, अपनी मेहनत इतनी करेंगे नाइन्टी या नाइन्टी प्लस परसेंट आए, तो फिर आपका तब तक उस यूनिवर्सिटी के अंदर, उस फील्ड के अंदर एडमिशन भी हो जाएगा। तो ये सारा कुछ आपको अभी से सोचना होता है, और फिर जब आपको एक वजह मिल जाती है कि आपके पास ये रीजन है, तो फिर आप उसके लिहाज से मेहनत भी करते हैं। अगर आपको जाना होगा जिसमें आपकी परसेंटेज सेवेंटी परसेंट रिक्वायर्ड है, किसी ऐसी फील्ड में आपको जाना है, तो आप हंड्रेड परसेंट या नाइन्टी परसेंट की मेहनत नहीं करेंगे, फिर आप सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट आ जाए इतनी मेहनत करेंगे, उसके अलावा हार्डवर्क करेंगे भी नहीं। लेकिन अगर आपको पता है कि आपकी वहां पर परसेंटेज पचासी प्लस रिक्वायर्ड है, लेकिन आपकी परसेंटेज यहाँ पर टेस्ट देने पर तो सेवेंटी से अब आ ही नहीं रही, फिर आप एक्स्ट्रा एफर्ट भी करेंगे।